बेटे, अब हम एक्सरसाइज पे आ जाते हैं। एक्सरसाइज है आपकी 1.4 1.4 का क्वेश्चन नंबर वन और इसका फ़र्स्ट पार्ट। फ़र्स्ट पार्ट में आपने फाइंड करना है left hand limit and right hand limit. ठीक है, देखना है कि अगर x approach कर रहा है c को तो इसकी लेफ़्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट जो है वो आपके आपस में क्या है, इक्वल है या नहीं। अब आपके पास फंक्शन दिया हुआ है फ़र्स्ट पार्ट में f x equal to two x square plus x minus five और कांस्टेंट आपको दे दिया जिस पे आपने देखना है वो c आपको दिया हुआ है वन। सबसे पहले हम इसकी लेफ़्ट हैंड लिमिट निकालेंगे। आप लिखेंगे left hand limit is equal to limit x approaches to c, क्योंकि उसने c के लिए कहा हुआ है। और ऊपर जो छोटी सी लाइन लगी हुई है ये इस चीज़ को बताती है कि ये आप लेफ़्ट हैंड लिमिट निकाल रहे हैं। ठीक है, जब c minus लिखेंगे तो लेफ़्ट लिमिट होगी, जब c plus लिखेंगे तो राइट लिमिट होगी। अब किस पे निकालनी है, c आपको दिया हुआ है क्या, वन। इसको मैं लिखूंगी limit x approaches to one minus f x. F x की जगह मैं इसकी वैल्यू पुट कर दूंगी। एफ एक्स आपको क्या दिया हुआ है, two x square plus x minus five. ठीक है, अब आपने इसके अंदर लेफ्ट हैंड लिमिट पुट करनी है, x approaches to one. ठीक है, जब आप इसमें वन पुट करेंगे तो टू इंटू वन का square plus one minus five, two plus one minus five which is equal to three minus five is equal to minus two. अब आपने राइट हैंड लिमिट निकालनी है, limit x approaches to c plus f x which is equal to limit x approaches to c की जगह आपने क्या पुट कर देना है, वन, क्योंकि आपको सी वन दिया हुआ है। वन प्लस वन प्लस का मतलब है राइट लिमिट निकाल रहे हैं। फंक्शन लिखें, फंक्शन के बाद आप इसमें वन पुट करें, वन पुट करेंगे तो आपके पास आंसर क्या आ जाएगा, माइनस टू। अब देखें लेफ्ट लिमिट वो आ रहा है माइनस टू और राइट लिमिट भी माइनस टू आ रहा है। इसका मतलब है कि लेफ्ट हैंड लिमिट जो है वो राइट हैंड लिमिट के बराबर है। इसको आपको मज़ीद एक्सप्लेन करने के लिए मैं आपको इसका थर्ड पार्ट करवा रही हूँ। क्वेश्चन नंबर वन का थर्ड पार्ट। थर्ड पार्ट में आपको दिया हुआ है कि f x is equal to x minus five modulus और सी आपको दे दिया है फाइव। आप सबसे पहले वही स्टेप लिखें, left hand limit, limit x approaches to c minus f x is equal to limit x approaches to c आपको क्या दिया हुआ है बेटे, फाइव, और फाइव के ऊपर माइनस लगाना है क्योंकि हम लेफ्ट लिमिट निकाल रहे हैं एफ एक्स। अब आप एफ एक्स की वैल्यू पुट करते हैं, वो क्या है, absolute value of x minus five. आपको पता है कि एब्सोल्यूट वैल्यू के दो आंसर होते हैं, प्लस के साथ भी माइनस के साथ भी। जब हम लेफ्ट लिमिट लेंगे तो माइनस लेंगे और जब हम राइट लिमिट लेंगे तो प्लस लेंगे। अब आप इसको लिखेंगे minus x minus five which is equal to minus x plus five. Limit put करें, five minus five plus five is equal to zero.
अब हमने इसकी राइट हैंड लिमिट निकालनी है। राइट हैंड लिमिट निकालने के लिए हम लिखेंगे limit x approaches to c plus f x is equal to limit x approaches to c plus और एफ एक्स की जगह आप पुट कर देंगे एक्स माइनस फाइव की एब्सोल्यूट वैल्यू। ठीक है बेटे, अब आप इसमें इसकी एब्सोल्यूट वैल्यू पुट करेंगे तो राइट लिमिट निकाल लें तो आप प्लस लेंगे और फंक्शन हो जाएगा एक्स माइनस फाइव। अब आप लिमिट पुट करें, ये फाइव माइनस फाइव हो जाएगा which is equal to zero. तो अब आप देख रहे हैं कि left hand limit is equal to क्या आया था, ज़ीरो, और राइट हैंड लिमिट भी ज़ीरो आ रहा है। तो left hand limit is equal to the right hand limit and limit x approaches to five f x is equal to zero. अब आप क्वेश्चन नंबर टू पे आ जाएं। क्वेश्चन नंबर टू का मैं आपको सेकंड पार्ट करवाने लगी हूँ। ठीक है, आपको दिया हुआ है एफ एक्स फंक्शन आपको दे दिया है f x is equal to three x minus one if x is less than one, कि एक्स जो है वो कंडीशन दी है कि एक्स जो है वो लेस देन वन होगा। दूसरी कंडीशन है कि एफ एक्स जो है वो फोर होगा at x equal to one, यानी जब एक्स वन होगा तो फंक्शन क्या होगा बेटे, फोर के बराबर होगा। तीसरी कंडीशन आपको दे दी है कि अगर एक्स जो है ग्रेटर देन वन होगा तो फंक्शन क्या होगा, टू एक्स होगा। आपको पता है कि हमने क्वांटिटी करने के लिए, फंक्शन का चेक करने के लिए हमने तीन कंडीशंस देखनी होती हैं। पहली कंडीशन, पहली कंडीशन क्या है कि ये डिफाइंड हो। दूसरी कंडीशन क्या होती है कि लेफ्ट लिमिट राइट लिमिट के बराबर हो। और तीसरी कंडीशन होती है कि ये दोनों चीज़ें लेफ्ट लिमिट और फंक्शन आपस में बराबर हों। अब सबसे पहले बारी बारी हम कंडीशंस देखेंगे। पहले हम फर्स्ट कंडीशन देखते हैं, at x equal to one. हमने अगर सी जो है वन हो तो आपके पास फंक्शन क्या होगा, एफ ऑफ वन जो है वो आपके पास क्या होगा, फोर के बराबर। So f one is defined. ये हमने निकालना नहीं बल्कि उसने खुद दे दिया है कि फंक्शन जो है वो क्या होगा एफ वन के लिए फोर, और जो कि क्या है डिफाइंड है। अब हमने बेटे सेकंड कंडीशन देखनी है कि limit x approaches to one f x is equal to क्या चीज़ है। इसके लिए हम लेफ्ट हैंड लिमिट लेंगे। लेफ्ट हैंड लिमिट लिखें, उसके बाद लिखें लिमिट एक्स अप्रोचेस टू किसके लिए लेना है, वन के लिए, और वन के ऊपर आप लगाएंगे माइनस का साइन एफ एक्स। ठीक है, माइनस का साइन का मतलब क्या है बेटे, पहले भी बता चुकी हूँ, ये आप लेफ्ट लिमिट निकाल रहे हैं। इसके बाद आपने लिखना है कि limit x approaches to one minus और फंक्शन आपको क्या दिया हुआ है, लेस देन वन, ऊपर देखें थ्री एक्स माइनस वन दिया हुआ है। लेस देन वन के लिए फंक्शन अलग है, ग्रेटर देन वन के लिए फंक्शन अलग अलग है। लेफ्ट लिमिट के लिए वो फंक्शन लिखेंगे जो लेफ्ट के साथ दिया हुआ है, जो लेफ्ट के लिए दिया है, और राइट के लिए वो लिखेंगे जो फंक्शन आपको राइट के लिए दिया गया है। अब मैं लिखूंगी three into one minus one which is equal to two.
इसके बाद बेटे हमने क्या निकालनी है? Right hand limit. Right hand limit is equal to limit x approaches to one plus f x is equal to limit one plus two of x. इसमें हमने एक्स की वैल्यू पुट करनी है और वो आपके पास क्या है जी? वो आपको दी हुई है वन के बराबर, तो ये आपके पास फंक्शन हो जाएगा टू के बराबर। अब देख लें आप, इसके अंदर हमने लेफ्ट लिमिट निकाली टू आ गई, राइट लिमिट निकाली वो भी टू आ गई। अब इसका मतलब है कि फंक्शन जो है f limit x approaches to one f x जो है वो क्या आ रहा है? टू आ रहा है, यानी लेफ्ट और राइट लिमिट तो सेम आ रही है। उसके बाद एफ ऑफ वन जो हमने निकाला था वो आपको क्या दिया हुआ था? फोर। अब मसला कहाँ है कि लिमिट एग्जिस्ट करती है वो टू के बराबर है और वैल्यू ऑफ फंक्शन आपको जो दी हुई है जिसपे हमने डिफाइन करना था वो फोर था, तो फोर जो है वो टू के बराबर नहीं है। अब आपकी कौन सी कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हो रही है? तीसरी कंडीशन, ठीक है ना, समझ आ रही है ना बात? अब हमारी थर्ड कंडीशन जो है वो सेटिस्फाई नहीं हो रही, तो इसका मतलब है कि limit x approaches to one f x is not equal to f of one. अब ये फंक्शन कैसा होगा? डिसकॉन्टिन्यूस। आपने लिखना है आगे फंक्शन इज डिसकॉन्टिन्यूस। इसी क्वेश्चन नंबर टू के जो आप फर्स्ट पार्ट है आप लोग खुद करेंगे, ठीक है, और थर्ड पार्ट करने की कोशिश करें। नेक्स्ट लेक्चर में आपको मैं एक्सरसाइज कंप्लीट करवा दूंगी और फिर हम आगे चलेंगे। ओके, अल्लाह हाफिज़।